हेलो एवरीवन तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ये बहुत ही सिंपल water colour इफ़ेक्ट में पिंक कलर के फ्लावर्स।
इसको बनाना बहुत ही आसान है। ये सैलमन पिंक कलर मैंने लिया है और उससे मैंने छोटी छोटी डॉट्स बना दी हैं। अब मैंने इसी ब्रश को पानी में डिप किया और उन डॉट्स को आप देख सकते हैं मैं कैसे फैला रही हूँ। बस इतना ही आपने इसको फैलाना है, इसमें और कलर नहीं लगाएँगे। अब मैं लूँगी बिल्कुल एक प्लेन, ये मेरा प्लेन क्लीन ब्रश है और इसमें मैंने प्लेन पानी लिया है। ये ध्यान रखेंगे कि जो इस ब्रश पे पानी होना चाहिए इसमें बिल्कुल भी कलर नहीं होना चाहिए। अगर इसमें आपने कलर लगा दिया तो आपका डिज़ाइन नहीं बनेगा। अब आपने पानी लगा दिया और अंदर के एरिया से, सिर्फ अंदर की साइड से आप देख सकते हैं मैं कैसे उस ब्रश में पानी लगाकर हल्का हल्का सा शेड दे रही हूँ। कुछ नहीं है, सिर्फ ब्रश को हल्का हल्का घुमा रही हूँ। अभी मैंने इसी ब्रश में हल्का सा गोल्डन कलर लिया है और उससे मैंने हल्की हल्की सी शेडिंग कर दी है। जैसे हमारे फ्लावर्स की शेप होती है, आप बस वैसे ही थोड़ा थोड़ा गोल्डन बॉर्डर्स बॉर्डर्स पे लगाकर आप देख सकते हैं कैसे मैं कर रही हूँ, वैसे ही आप अपने इसके अंदर शेडिंग दे देंगे।
हमने फ्लावर्स को गोल्डन कलर का हल्का हल्का शेडिंग दे दिया है। उसके बाद जो बाहर का एरिया है वहाँ पर भी हल्का सा मैंने शेप दिया है। सिर्फ फ्लावर का जो हमारा डिज़ाइन होता है, फ्लावर के पेटल का शेप होता है, सिर्फ उसके हिसाब से हल्का हल्का सा गोल्डन कलर मैंने और लगा दिया है। कलर लगाने के बाद बाकी का काम करेगा हमारा पानी। हमें इसको फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि पानी के हिसाब से वो अपने आप फैल जाएगा। एक चीज़ का ध्यान रखेंगे कि अगर वहाँ पे मौसम बहुत गर्म है तो पानी की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखेंगे, बट अगर मौसम ठंडा है तो पानी बहुत ज़्यादा नहीं लगाएंगे। पानी उतना ही लगाएं जो थोड़ी देर में सूख जाए। कलर को लगाने के बाद अब ये कुछ ऐसा दिख रहा है। अब मैंने इसको सूखने के लिए रख दिया और सूखने के बाद अब मेरा डिज़ाइन ऐसा है। अब मैंने लिया है ब्लैक कलर और ट्रिपल ज़ीरो का ब्रश और आप देख सकते हैं कि मैं उससे इसको बॉर्डर दे रही हूँ। ये पूरा का पूरा जैसे फुल फुल लाइंस नहीं होती हैं, ब्रोकन लाइंस का बॉर्डर है। आप देख सकते हैं कैसे देना है। और अंदर की साइड पे भी हमने पतली पतली सी लाइंस बनाने दी हैं।
बस ये लाइंस बनाने के बाद आपका फ्लावर रेडी हो जाएगा और आप अपना डिज़ाइन बना सकते हैं।
अगर आपको ये बहुत इजी और सिंपल सा फ्लावर का डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.